दिल्ली की कानून विवस्था पर विदान सबा में गर्जे केजरिवाल सब लोग चर्चा कर रहे हैं दिल्ली की कानून विवस्था के उपर और ये चर्चा करनी पड़ रही है और सभी विधायक गन इसके बारे में बहुत चिंतित हैं आज से दस साल पहले दिल्ली के लोगों ने हमें जिम्मेदारी दी थी की केजरिवाल जी आप स्कूल बनाओ केजरिवाल जी आप अस्पताल बनाओ केजरिवाल जी आप बिजली ठीक करो केजरिवाल जी आप पानी ठीक करो सडकें ठीक करो हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी करी हमने स्कूल अच्छे कर दिये हमने अस्पताल अच्छे कर दिये दवाईयां ठीक कर दी हमने बिजली ठीक कर दी हमने कई लाकों में पानी ठीक किया कईयों में बाकिया वो भी कर रहे हैं लेकिन एक सुधार की और बढ़ जिम्मेदारी दी दिल्ली आधाराज्य है तो आधी जिम्मेदारी दिल्ली सरकार के पास है आधी जिम्मेदारी केंदर सरकार के पास है तो दिल्ली की जनता ने बीजे पी की केंदर सरकार को जिम्मेदारी दी थी कि दिल्ली वालों को सुरक्षा प्रदान करने का काम आप करो दिल्ली में कानून विवस्था लागू करने का काम आप करो और केंद्र सरकार में जो केंद्री गरह मंत्री हैं अमित शाजी ये जम्मेदारी उनके कंदों पे आती है कि दिल्ली के अंदर सुरक्षा हर व्यक्ति को सुरक्षा प्रदान की जाए और दिल्ली को सुरक्षित रखा जाए ये सीधे सीधे अमित शाजी की जिम्मेदारी है पिछले दस साल से धीरे धीरे करते करते हैं और अब पिछले कुछ सालों में तेजी से दिल्ली की कानूने विवस्था बद से बद्तर होती जा रही है और खास तोर से 2019 में जब से अमित शाजी ग्रहमंत्री बने हैं तब से दिल्ली की विवस्था और ज्यादा खराब होती जा रही है इनसे दिल्ली संभल नहीं रही है दिल्ली का बहुत बुरा हाल हो गया है, दिल्ली की कानुन विस्था का बहुत बुरा हाल हो गया है तब सुरी विरो के लिए दिल्ली से हिमंत कुमार की रिपोर्ट